रादे रादे दोस्तों आज हम आपको सनाएंगे स्रीक्रेशना जनम कथा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आएं तो प्लीज हमारे चैनल अपनी संस्किर्टी को लाइक करें सबिस्क्राइब करें और शेयर करें बात द्वापर युक की है जब धर्ती पर एधरम का भोज बढ़ता जा रहा था राक्षसों ने धर्ती पर हाहा कार मचा रखा था इस बात से बहुत परेशान होकर धर्ती माने गाय का रूप धारन किया और देवताओं के पास गई और उनसे का हे देवताओं मेरी रक्षा करें इन राक्षसों के आतंक ने मेरी धर्ती पर बढ़ता जा रहा है इसे खतम करें धर्ती मा की बात को देवताओं ने सुना और उसका कोई समाधान उनके पास नहीं था इस पर उन्होंने कहा कि आप ब्रह्माजी के पास जाएं और उन्होंने ब्रह्माजी के पास जाने का निरने लिया और धर्ती माता के साथ सभी देवताओं उनके पास गए वहां पहुँचकर उन्होंने ब्रह्माजी से विंती की कि प्रभू मेरे उपर से देतियों का ये बाहर कम करें मैं बहुत परेशान हो गई हूँ ब्रह्माजी ने उनकी तरफ देखा और कहा इसका एक ही उपाय है सिर्फ भगवान विश्नू कर सकते हैं देवी आप उन्ही के पास जाईए ब्रह्माजी का ये कहा मानकर उनके साथ धर्ती मा और सभी देवतागन भगवान विश्नू के निवास सीर सागर पहुँचे उस समय वह से इस नाग पर लेटे हुए आराम कर रहे थे वहाँ पहुचकर सभी ने उन्हें परनाम किया और पूरी कहानी सुनाई पूरी कहानी सुनकर भगवान विश्नू ने कहा हे देवी परेशान ना हूँ मैं मनुस्या के रूप में पृत्वी लोग पर अवतार लूँगा और इस पाप को खतम करूँगा उनकी यह बात सुनकर धरती मा खुसी खुसी वहाँ से चली गए उधर मतुरा में राजा उग्रिसैन का जो राजा उग्रिसैन ते राज्य करते थे फे बहुत दयालू थे लेकिन उनका बेटा कंस बहुत अत्याचारी और लाल्ची था उसे राजगदी से बहुत मोहु था एक दिन उसने अपने बल से और छल करके राजा उग्रिसैन को सिंगासन से उतार कर बंदी बना कर जेल में डाल दिया और खुद राजा बन गया लेकिन कंस अपनी बेहन देवकी से बहुत प्यार करता था एक दिन देवकी की साधी राजा सूरसेन के पुत्र वासुदेव के साथ कंस ने तै कर दी क्योंकि वासुदेव उनका मित्र भी था जब शादी तै हो गई तो निश्चित समय पर उसने देवकी की शादी वासुदेव के साथ कर दी और शादी होने के बाद जब वासुदेव के साथ देवकी को विदा करने लगा तभी आकाशवानी हुई कि हे कंस देवकी की आठवी संतान तेरा वद करेगी इतना सुनते ही कंस के पैरों तले जमीन खिसक गई और उसने देवकी और वासुदेव को जेल में डाल दिया इसके बाद वैं सोचने लगा कि देवकी की आठ संतानों में से कौन से नमबर का पुत्र मेरा वद करेगा इस ऐसमंजिस के कारण उसने देवकी की सभी संतानों को मारने का निर्ने लिया कि नंबर 1 से गिनों तो 8 हो गए और 8 से गिनों तो नंबर 1 तका हो गए तो भी 8 है तो कौन सा नंबर का जो पुत्र है वो मेरा वद्ध करेगा या उसकी समझ में नहीं आया तो उसने सभी संतानों को मारने का निरनày लिया एक-एक करके उसने देवकी किछे संतानों को वहीं एक सिला पर पटक-पटक कर मार डाला भगवान विश्णू की योजना के अनुसार सेसनाग देवकी की सात्वी संतान के रूप में जनम लेने वाले थे जब देवकी सातन से गरववती थी और भगवन ने तरकीव से उसका गरवपात कर दिया और साथ ही उस संतान को वासुदेव की पहली पतनी रोहिनी के गरव में पहुँचा दिया उसके बाद इस संतान को स्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम के रूप से जाना जाता है इसके बाद भादर पद के किर्शन पक्ष की अश्टिमी को रोहिनी नक्षत्र में देवकी और वासुदेव की हतकडियां खुल गई जेल के दर्वाजे अपने आप खुल गए उन दोनों को कुछ समझ नहीं आ रहा था तभी आकाशवानी हुई कि हे वासुदेव तुम अपने इस पुत्र को गोकुल में नंद बाबा के हियां छोड़ाओ और उनके हुआ जिस पुत्री का जनम हुआ है उसे ले आओ उन्होंने ठीक वैसे ही किया उन्होंने टोकरी में स्री कृष्ण को लेटाया और उन्हें जो चल दिये गोकुल की तरफ लेकर लेकिन रास्ते में बहुत तूफान तेज था बारिस मूसला धार बारिस पढ़ रही थी और बिजलियां चमक रही थी युमना नदी भी अपने तेज वेक के कारण बह रही थी लेकिन जो वासुदेव जी से वे बिलकुल नहीं डगमगाए और चले जा रहे थे जब वो नदी में पहुँचे तो जो नदी तो जो भगवान स्री क्रिशन के चरंच छूना चाह रही थी अपने बेग से उपर चड़ने लगी और पाने उनके सर तक आने लगा जैसे ही स्री क्रिशन ने अपने पैर नीचे के तरफ कर दिये जमुना माता ने उनके पैर चूलिये और रास्ता उने दे दिया आप वो नंद बावा के घर पहुँचे और उन्होंने यह सोदा मैया ने जिस बेटी को जनम दिया था वो सोई होई थी उन्हें कुछ पता नहीं था भगवान की ऐसी ही लीला थी कि कि किसी को खुछ पता नहीं चला तो उन्होंने वहाँ पालने में से सोई हुई बेटी को अपने साथ लिया और कानाजी को वहाँ पर लिटा दिया और वापस जेल में आ गए वासु देव के वापस आने के बाद पहले जैसे ही सब हो गए हतकड़ियां अपने आप लग गई जेल के दरवाजे अपने आप बंद हो गए पहरेदार भी होस में आ गए और जब बच्चे की रोने की अवाज सुनी तो सैनिकों ने देवकी की आठवी संतान की खवर जाकर कंस को दे दी कंस दोड़ता हुआ जेल में आया और देवकी की गोद से उसकी संतान को छीन लिया इसके बाद जैसे ही कंस ने उसे मारने के लिए हाथ उठाया पथर पे मारने के लिए तो वै उसके हाथ से छूट कर हवा में उड़ गई और बोली है दुष्ट कंस मैं योग माया हूँ तुझे मारने के लिए भगवान ने गोपुल में अवतार ले लिया अब तेरा अंत निश्चित है इसके बाद स्री कृष्ण को मारने के लिए कंस ने कितनी तरह के राक्षसों को जो माया भी थे मतलब अपने आप में मतलब बहुत बलवान थे ऐसे ऐसे राक्षसों को भेजा लेकिन कोई भी उनका बाल बाका नहीं कर पाया अंत में उन्होंने कंस का सनहार किया और मतूरा को उनके आतंक से आजादी दिलाई और उग्रिशेन जो राजा उग्रिशेन थे उनको गद्धी पर बठाया और अपने मावाप को जेल से रहा कराके आदर सम्मान के सहीत उन्हें महल में लाए तो अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो प्लीज सेयर जरूर करें जोर से बोलो राधे राधे जै श्री कृष्णा